नमस्कार दोस्तों आपका स्वागत है आज की फ्रेश वीडियो में आज मैं आपको सिखाऊंगा किस तरह सब गूगल सर्ष को वर्डपरेस वेबसेड में इंट्रिगेट कर सकते हो तो यह सब के बारे में जानने के लिए वीडियो देखते रहे हैं तो सबसे पहले दोस्तों आप एक लाइव एक्जांपल देख लिए इसके बाद में आपको बताऊंगा कि अगर आप अपनी वर्डपरेस वेबसेड में गूगल सर्ष को इंट्रिगेट करते हैं तो इसके बेनफेट क्या है जो बड़े-बड़ी वेबसेड होती है जिसे कि AWP Beginner तो यह जो वेबसेड है इसके अंदर अगर आप किसी भी परकार की क्वेरी सर्ष करतो हो वेबसेड के अंदर तो यहाँ पर मालनी जहां हो सर्ष करते हैं तो अटोमेटिकली यह वेबसेड क्या करता है कि गूगल में से जो डेटा है इसको फेज करकर आपको यहाँ प अगर आप जो बाइडिफोल वेबसेड के अंदर सर्ष होता है इसका यूज करता हो तो यह इतना एक्यूरूट नहीं होता है और जो किसी भी प्रकार के एगवाग क्वेरी लिखने में मिश्टेक करता हो तो रिजर्ट नहीं आता है जिसकी मैं आपको यहाँ पर एक एक ए पोस्ट है जिसके अंदर आपने टेक यूज किया होगा ऐसी हो तो वहीं यहाँ पर शो होगा और माली यहाँ पर मैं किसी भी प्रकार की मिश्टेक करता हूँ स्पेलिंग लिखने में वगिरें तो यह इतना एक्यूरूट नहीं देगा जो हमीं यहाँ पर रिजर्ट के अ उपन करना है वो यहाँ पर से आप उपन कर सकते हो और इसके अलवा भी SEO के अंदर इसके बहुत सारे बेनिफिट है तो आपको यह आपके साइट के अंदर यूज करना जाए तो इसलिए वीडियो में ने बने और आज मैं आपको बताऊंगा कि कि इस तरह से आप भी आपक आपकी website के अंदर इस तरह से गूगल का जो custom search result होता है वो आपकी website के अंदर आप integrate कर सकते हो अगर आप ऐसा करो तो इसके अंदर आपकी website का ही data आपको यहाँ पर अशो होगा दूसरी website का data गूगल के अंदर से नहीं आएगा क्योंकि आपको कुछ custom setting करना पड़ता है वो म आपको सिखाने वालों तो अगर आपको भी आपके site के अंदर इस पर करका search add करना है तो simple आपको सबसे पहले जाना पड़ेगा आपके dashboard में आपको यहाँ पर एक plugin यूज़ करना है तो simple आपको जाना है plugin में इसके बाद add a new plugin यहाँ पर आपको search plugin के अंदर लिखना है WP Google search लेगें successful एक्ट हो चुका है इसके बाद आपको जाना है setting में setting में जाने के बाद WP Google search के उपर आपको click करना है तो इसके अंदर आपको कोशने करना है simple setting के अंदर आपको यहाँ पर Google search engine id add करना है तो वीडियो का description में आपको एक link में लगा वो link आपको open करना है तो आपके स वही Gmail account के मदद से आपको यह link open करना है और link open करने के बाद आपको create a custom search engine के ओपर click करना है इसके बाद यहाँ पर आपको website add करना है हम जो website use करने वाले है इसका नाव है infinity again dot com URL copy कीजिए और यहाँ पर हम paste करते हैं इसके बाद आपको setting नहीं करना है simple create button के ओपर आपको click करना ह इसके बाद आपको यहाँ पर तीन option देखा देगा इसमें सब कुसर लास्ट वाल option है modify your search engine वहाँ पर इसके सामने लेखाओ का control panel इसके ओपर आपको click करना है जैसा आप control panel के ओपर click करोगे तो आपके सामने यहाँ पर देखा देगा search engine id simple आपको coffee to clipboard के ओपर करके आपकी website म आपको save changes के ओपर click करना है इसके बाद आपको जाना है अपनिस में वहाँ पर जाके आपको जाना है widget में और widget के अंदर आपको यह जो plugin है इसका widget आपको replace करते हैं जो आपका by default search है इसकी जगा तो हम जाते हैं नीचे और वहाँ पर आपको देखे देखा WP Google search इसको यहाँ को open करेंगे तो आपको sidebar के दिखे देगा Google custom search अब यहाँ पर आप किसी भी पर करकर के परफॉम करतो हो यहाँ कि यहाँ पर हम सब्सक्राइगे डिजिटल ओशन और search button के उपर click करेंगे तो देखे यहाँ पर रिजर्ट आज होगा है इसके अंदर जितने भी रिजर्ट आएगे वह infinity ग्यान डोटकों के होगे इसके अलब आपको किसी भी पर करके रिजर्ट नहीं दिखा देगे तो यह इसका benefit होता है इसके बाद simple इसको हम close करते हैं दूसरी query परफॉम करते है इसकी मदद से यह होगा कि आपके साइट के अंदर अगमानली जह हमने SEO keyword search किया तो यह जो tool है वो try करेगा कि आपके साइट के अंदर जहां-जहां पर आपने SEO word use किया है यह post को यहां पर आपको फेस करके देंगा तो यह plugin का यह benefit है इसके अलबावा WP beginner की तरह अगर आपक आपके मेरे ख्याल से आपके लिए परवेक है कोई भी जो यहां पर search करेगा query search button के उपर click करेगा तो pop-up के अंदर आपके जितनी भी जो result है वो show होगे तो I hope कि दोस्तों आपको आपको आसका यह पसंद आया होगा अगर पसंद आये तो वीडियो को लाइक और शूर कर डि जो में तरहे थाइम क्यों पर शूर्शन देश वीडियो